हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। आधुनिक भारत इतिहास में अकाल नीति और अकाल से संबंधित जो आयोग बनाए गए, आज हम उस पर चर्चा करने वाले हैं। आप लोग लाइक करें, शेयर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं। अकाल नीति। देखिए, हमारे हिंदुस्तान में प्लासी के युद्ध के बाद प्लासी के युद्ध के बाद भारत में कई अकाल पड़े। अब यहाँ पे प्रश्न ये बनता है कि क्या इसके पहले कभी अकाल नहीं पड़ा? इसके पहले कभी अकाल नहीं पड़ा? और यदि पड़ा तो उसका प्रभाव कैसा था? प्लासी के युद्ध के बाद में जो अकाल पड़े, उस अकाल की प्रकृति और उसके प्रभाव कैसे थे और दोनों में अंतर क्या था? अंतर क्या था? जब अंग्रेज हमारे देश को अपने कब्जे में ले लिए तब के अकाल में, और पहले जब हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम नहीं था तब के अकाल में कुछ अंतर रहा होगा। साथियों, जब सल्तनत काल था, मुगल काल था, या हमारे हिंदुस्तानी शासकों का काल था, उस समय में, अब यहाँ पे हिंदुस्तानी जो शासक मैंने बोला है वो आप सल्तनत काल के पहले शासकों का समझ सकते हैं। बाकी सल्तनत काल और मध्य मुगल काल ये दोनों बाहरी थे, लेकिन हमारी संस्कृति और हमारे देश में रह करके अपने अस्तित्व को बना लिया, जबकि हमारे भारतीय नहीं थे, बाहरी ये भी थे, लेकिन इन्होंने भारतीयता को स्वीकार कर लिया।
तो अब यहाँ पे हम दो भागों में बांटते हैं, ब्रिटेन के पहले और उसके बाद। पहले के स्थिति में क्या होता था, अकाल हमारे यहाँ पहले भी पड़ते थे, लेकिन दर्द किसको होगा? जिससे जुड़ाव होगा, जिससे लगाव होगा, जिसमें अपनत्व होगा, दर्द उसमें होगा। अगर कोई बगल का व्यक्ति भूखा है तो वो भूख कौन महसूस करेगा? वो व्यक्ति जो उस व्यक्ति से नफरत करता है या वो व्यक्ति जो उस व्यक्ति से प्रेम करता है। नफरत करने वाले को मजा आएगा, वो खुश होगा और कहेगा कि ये इसी योग्य थे और इन्हें मरने दीजिए। लेकिन प्रेम करने वाला कहेगा कैसे मरने दूं, ना सही भरपेट तो एक रोटी तो दे ही सकता हूं। ब्रिटिश के पहले के शासक इसी तरह के थे। जिस समय दोआब में अकाल पड़ा उस समय मोहम्मद बिन तुगलक ने अमीर कोही की स्थापना करके टका भी दिया, ऋण माफी कर दिया और अन्य प्रकार के साधन व्यवस्था दिया। अलाउद्दीन खिलजी के समय में अकाल का प्रकोप जनता पे ना पड़े, इसके लिए अनाज एकत्रित करके लोगों में वितरित करवा दिया जाता था। अकबर के समय में अकाल पड़ा तो जनता के लिए अनाज व्यवस्था कराया गया। यहाँ तक कि मौर्य साम्राज्य में जब अकाल पड़ा तो उस व्यवस्था को व्यवस्थित करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य श्रवणबेलगोला चले जाते हैं और वहाँ पे उनके उत्तराधिकारी जनता के मध्य अनाज वितरित करते हैं। और मेगस्थनीज कहता है, मेगस्थनीज कहता है कि भारत में कभी अकाल नहीं पड़ा।
नहीं पड़ा। क्यों कहता है ऐसा? क्योंकि उसने अकाल की स्थिति को नहीं देखा, किसी को भूखा इसने नहीं देखा। अगर बाढ़ आया तो बाढ़ की व्यवस्था पहुंच गई, जनता को उपचार मिला, जनता को भोजन मिला, जनता को कपड़ा मिला, तो उसने जनता को दरिद्रता की अवस्था में नहीं देखा, इसलिए इसने कहा कि यहाँ पे अकाल नहीं पड़ा। तो ऐसी क्या स्थिति थी जब अंग्रेजों के समय में अकाल पड़ा तो हमारी जनता बहुत प्रभावित हुई। कुछ बात तो जरूर रही है। तो अंग्रेजों को ने भारतीय जनता को अकाल के गर्त में स्वयं ढकेला था। बाकी उसके पहले के शासकों ने जनता को अकाल के गर्त में नहीं ढकेला था। उन्होंने अकाल अगर पड़ भी गया तो उस स्थिति में जनता को व्यवस्था दिया था। लेकिन अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने क्या किया था? अंग्रेजों ने अकाल की व्यवस्था किया था। अकाल की समस्या का समाधान नहीं, अकाल स्वयं पड़ जाए ऐसी व्यवस्था कर दिया। अब ये कैसे किया? पहले तो क्या किया कि जनता से अनाज खरीद लिया सस्ते दामों पे, सस्ते दामों पर जनता से अनाज खरीद लिया और फिर वही अनाज जनता को महंगे दामों पर बेचा गया, बेचा गया। तो जनता इसे खरीदने में सक्षम जो थे वो तो खाए और बच गए, और जो सक्षम नहीं थे उनको तो भूखों ही मरना था। ऐसा किया इन्होंने क्यों? तो किसानों की एक कष्ट होता है, कष्ट के कष्ट भरी जिंदगी कह लीजिए। किसानों का एक स्थिति ऐसा होता है कि जब उनका अनाज उत्पाद उत्पादन करके वो घर पे लाते हैं, उसी समय में उनकी बेसिक आवश्यकताएं जो अनाज के माध्यम से ही एकमात्र साधन है पूरा होता है। वो क्या करते हैं, अनाज को जब वो बेचेंगे उसके बाद में, बेचने के बाद वो किसका पैसा, साहूकार का पैसा देंगे, अपनी अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति करेंगे, राजस्व देंगे। अब इनके पास जब अनाज बेच दिए और कुछ अनाज खाने के लिए अपने पास जरूर रख लिए, लेकिन वो पर्याप्त नहीं था। जो भोजन के लिए इन्होंने अपने पास रखा था वो मात्र इनके पास दो माह का ही था राशन। दो माह के बाद इन्हें राशन की आवश्यकता पड़ती, लेकिन इधर उधर मजदूरी करके चलाने की प्रवृत्ति होती। तो जब ये मजदूरी करके चलाते तब जो इन्होंने बेचा, अगर एक किलोग्राम चावल इन्होंने बेचा जब, तो एक रुपया किलो बेचा, और जब ये यही खरीदने गए तो पाँच रुपये में खरीदना पड़ा। अब ये गैप जो चार रुपये का गैप है, ये गैप ये कैसे भरेंगे? तो दरिद्रता आना तय था, और इसका फायदा उठाते थे अंग्रेज। अंग्रेज कहते थे कि तुम इतना खाओ कि जिंदा रहो, काम करो गुलामी का, और ये मत उम्मीद करो कि तुम्हें या ये सपने तुम ना देखो अपने इस आज़ादी का। राम प्रसाद बिस्मिल और उनके अन्य सहयोगी जब अंग्रेज़ों की फितरत को समझे थे तो उन्होंने साफ-साफ कहा था कि मैं अपने हिंदुस्तानियों के लिए, अपने माताओं, अपने बहनों के लिए एक एक कतरा अगर खून गिराना हुआ तो गिरा देंगे, लेकिन अंग्रेज़ों के आगे नहीं झुकेंगे। अकाल नीति बनाई कैसे गई तब? सत्रह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक कंपनी के शासन के दौरान भारत में अकाल की एक लंबी श्रृंखला रही है, जिसमें ब्रिटिश आर्थिक नीतियों ने कोढ़ में खाज का काम किया। यहाँ पे एक बिंदु निकलता है कि अगर एक तो अकाल के स्थिति के लिए ब्रिटिश ने नियम बनाया, सस्ते अनाज वो वापस ले लेते थे, खरीदते थे और महंगा करके बेचते थे। उसके बाद ऐसी ऐसी आर्थिक नीतियाँ इन्होंने बनाया कि वो और ही दरिद्रता के गर्त में भारतीय चले गए। पहला अकाल पड़ा बंगाल, बिहार और उड़ीसा में। पहला अकाल बंगाल, बिहार और उड़ीसा में पड़ा। कब पड़ा ये? सत्रह सौ उनहत्तर सत्तर में।
इस अकाल के पीछे अब सोचिए कि बंगाल में अकाल पड़ रहा है, ऐसी भूमि जो उपजाऊ भूमि का गढ़ माना जाता था। पूरे भारत में अकाल पड़ सकता था कि बंगाल में कभी अकाल नहीं पड़ता था, क्योंकि वहाँ पे नदियों का जो जाल है वो चावल उत्पादन के लिए पर्याप्त था और भारत मुख्यतः चावल उत्पादन के देश के रूप में जाना जाता है। यहाँ से किया यह गया था कि इस अकाल के पड़ने के पहले बंगाल से जितना चावल था अंग्रेजों ने खरीद लिया था। और सबसे कम दाम पर, कम दाम या कह सकते हो नाम मात्र के दाम पर, दाम पर। अब यहाँ पे एक आपके दिमाग में एक बात यह आनी चाहिए कि ऐसा क्या लूट मची थी कि सब अंग्रेजों को एकदम से चावल खरीदने पर उतारू हो गए थे। तो दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी हुआ था और अंग्रेजों के हाथ में बंगाल, बिहार, उड़ीसा इसकी दीवानी आई थी। मीर जाफर ने 24 परगना और बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी और अन्य तमाम प्रकार की व्यवस्था अंग्रेजों को दिया था। और जब प्लासी के बाद में बंगाल, बिहार, उड़ीसा अंग्रेजों के हाथ में आ गया तो अब जो भूखे शेर की तरह बैठे थे अंग्रेज, वो अचानक से टूट पड़े किसानों के ऊपर। और चावल को इन्होंने यानी कि जितना ज़्यादा हो सके यहाँ से वो भारतीयों को लूट सकें, क्योंकि अभी तक वो संघर्ष में लगे हुए थे। कई ऐसे युद्ध इन्होंने लड़ा था, भारतीयों को युद्ध करते हुए, अन्न के साथ युद्ध करते हुए इन्होंने उतना लाभ नहीं प्राप्त किया था जितना ये उम्मीद कर रहे थे। लेकिन इनके हाथ में अब आ गया था वो क्षेत्र जो हिंदुस्तान का सबसे ज़्यादा उपजाऊ लैंड था।
बंगाल, बिहार, उड़ीसा उस समय बहुत उपजाऊ लैंड के रूप में हुआ करता था और यहाँ पे जब चावल का उत्पादन हुआ तो अंग्रेज व्यापारी किसानों के पास अनाज खरीदने के लिए उतावलापन हो गया उनके अंदर और भारतीय किसान को नगद प्राप्त करने की लालसा, नगद प्राप्त करने की लालसा, अपने चावल को बेचने की उत्सुकता नजर आई। ऐसा हुआ क्यों था? ऐसा इसलिए हुआ था कि पहले वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी, विनिमय प्रणाली चलती थी और पैसा बड़े घरों में चलता था। गरीब किसान, गरीब जनता के पास क्या होता था? बहुत दिनों तक आपने देखा होगा कि गांव में आज भी अगर कुछ बिकने जाता है तो लोग चावल, आटा, गेहूं दे करके सामान को ले लेते हैं, नकदी ना होने के वजह से। तो उस समय की ये स्थिति और ज़्यादा व्याप्त थी। अंग्रेजों ने लोगों को पैसा दिखाया नकदी का और लोग समझने में शायद चूक किए, या ऐसा कह सकते हो कि उनकी आवश्यकता ने उन्हें मजबूर किया कि वो अंग्रेजों के हाथ में अपने चावल को सबसे कम दाम या नाम मात्र के दाम पर बेच दिए। लेकिन जब वही चावल ये अपने खाने के लिए खरीदने गए तो 10 से 20 गुना ज़्यादा दाम पर उन्हें खरीदने का मजबूर होना पड़ा। और ऐसी स्थिति में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के कहा जाता है कि लगभग एक तिहाई जनता मौत के घाट उतर गई। बहुत बहुत बड़ी बात है ये कि अगर 3 करोड़ की जनता हो तो एक तिहाई उसमें 1 करोड़ हुआ। अगर 30 लाख की जनता हो तो एक तिहाई 10 लाख हुआ, मतलब कि एक तिहाई जनता मौत के मुंह में चली गई। सत्रह सौ उनहत्तर और 70 ईस्वी में एक तिहाई आबादी समाप्त हो गई थी इस अकाल से, क्योंकि पहले कंपनी ने सस्ते दाम पर चावल को खरीदा और फिर उसे महंगे दाम पर बेचा, और जो लोग सक्षम थे खरीदने में उन्होंने तो खरीद लिया, लेकिन जो सक्षम नहीं थे, जिनकी आजीविका चलाने का संसाधन नहीं था, जिनके पास खाने की व्यवस्था नहीं था, जिनके पास मजदूरी के रूप में दो वक्त की रोटी मिलती थी, वो किस तरह से खरीदते और वो मौत के घाट उतर गए। दूसरा अकाल पड़ा दिल्ली आगरा का अकाल।
दिल्ली आगरा का अकाल ये 1860 और इकसठ ईस्वी में पड़ा था। इसमें लगभग दो लाख लोग मारे गए थे। दो लाख लोगों का मृत्यु हुआ। यानी कि इस अकाल में दो लाख लोग मारे गए तो ये बड़ी बात नहीं लगती है, क्योंकि इसके पहले का जो अकाल हुआ वो लाखों में थे और इसके बाद जो अकाल होगा उसमें भी बहुत लोग मारे जाएंगे, पचास लाख लोग, पच्चीस लाख लोग मारे जाएंगे। तीसरा अकाल उड़ीसा का अकाल पड़ा पैंसठ छाछठ में, अट्ठारह सौ पैंसठ और अट्ठारह सौ छाछठ में पड़ा। पहली बार संपूर्ण भारत में 1876 में अकाल पड़ा था। पहली बार 1876 में संपूर्ण भारत में संपूर्ण भारत में अकाल पड़ा था और इस अकाल में पूरे भारत में लगभग 50 लाख लोग मारे गए थे। 50 लाख लोग मारे गए थे और बहुत लोग प्रभावित हुए थे। माना जाता है कि लगभग दो से ढाई करोड़ लोग प्रभावित हुए थे। और उसके बाद में एक और महाकाल पड़ा अट्ठारह सौ छियानवे में और सत्तानवे में। अट्ठारह सौ छियानवे सत्तानवे में एक और महाकाल पड़ा जिसमें 25 लाख लोग मारे गए थे और लगभग चार करोड़ लोग प्रभावित हुए थे। प्रभावित होते। तो दोस्तों, कहने का तात्पर्य यह है कि ब्रिटिश की जो नीतियाँ थीं वो नीतियाँ इतनी बेहतर नहीं थीं, इतनी बेहतर क्या बेहतर ही नहीं थीं, बहुत ही दुष्प्रभावित गलत नीतियाँ थीं, जिसके वजह से जो भारतीय किसान थे वो किसान मजदूर बन गए, जो शिल्पकार थे वो कृषक मजदूर बन गए और उनके लिए खाने की व्यवस्था नहीं थी। थोड़े बहुत संसाधन अगर उनके पास थे भी तो साहूकारों ने उन्हें अपने चपेट में ले लिया और स्थिति बहुत दयनीय हुई। और इसी स्थिति को देखते हुए आपके एक कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र।
हरिश्चंद्र, इन्होंने भारतीयों की दुर्दशा के बारे में बताया है। और एक हैं मुंशी प्रेमचंद जी, इन्होंने भी किसानों की स्थिति पर दुख व्यक्त किया है, दुख व्यक्त किया है। यानी कहा जाता है कि हड्डी हड्डी दिख रही है, मांस नहीं है चेहरे पर, कैसे मैं बताऊं कि वो भारतीय किसान है। तकलीफ होती है, दुख होता है, लेकिन अंग्रेज को कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब अकाल के ऊपर सरकार ने कुछ इनिशिएटिव लिया। सरकार ने अकाल नीति घोषित किया और 1860 में, 60-61 में पहली बार कर्नल स्मिथ के नेतृत्व में, कर्नल स्मिथ के नेतृत्व में एक अकाल समिति बनाया और इसे कहा गया कर्नल स्मिथ समिति। कर्नल स्मिथ समिति कहा गया। और इस समिति, इस समिति ने अपना कार्य बखूबी किया, लेकिन इसका कोई परिणाम नहीं निकला। परिणाम नहीं निकला। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ब्रिटिश नहीं चाहते थे कि अकाल के जांच करने के पश्चात कोई भी कमी अंग्रेजों की बाहर आए। वो भारतीयों से डरते थे नहीं, वो वैश्विक समुदाय के नज़र में अपनी कमियां नहीं दिखाना चाहते थे और इसीलिए इसका कोई परिणाम नहीं निकला। सरकार द्वारा सर्वप्रथम 1860-61 में कर्नल स्मिथ समिति बनाई गई थी, लेकिन इसकी रिपोर्ट का कोई परिणाम नहीं निकला। उसके बाद उड़ीसा में जब अकाल पड़ा उड़ीसा में जब अकाल पड़ा और उस अकाल के जांच के लिए साथ ही साथ उसकी व्यवस्था के लिए अठारह सौ सड़सठ में जॉर्ज कैंपबेल के नेतृत्व में, जॉर्ज कैंपबेल के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई और उस समिति को कहा गया कि जांच कीजिए और उसके बाद सुझाव दीजिए कि नीति कैसे बनाई जाए और क्या नीति बनाई जाए। जॉर्ज कैंपबेल ने जांच भी बहुत अच्छे से किया। इन्होंने बताया भी कि अकाल के वजह से देशवासियों यानी जनता में काफ़ी आक्रोश भी है, साथ ही साथ काफ़ी कष्ट वाला जीवन भी है, अतः इसके लिए व्यवस्था की जानी चाहिए। लेकिन अंग्रेजों ने इनकी रिपोर्ट को दबा दिया। इनकी रिपोर्ट को प्रकाशित करने पर कोई उत्साह अंग्रेजों को नहीं आया। अंग्रेजों ने पूर्ण रूप से क्या किसी भी एंगल से इस रिपोर्ट की सिफारिश को रिपोर्ट की सिफारिश को बताया ही नहीं, माना ही नहीं, यानी कि इसका भी कोई बहुत बड़ा परिणाम सामने नहीं आया। उड़ीसा में आए अकाल के फलस्वरूप अठारह सड़सठ में जॉर्ज कैंपबेल समिति गठित की गई, परंतु इसकी सिफारिश पर उत्साह नहीं दिखा। किसका? अंग्रेजों का नहीं दिखा। अब ये दोनों महत्वपूर्ण फिर क्यों हैं? जब इनके रिपोर्ट का परिणाम नहीं आया, स्मिथ महोदय के, जॉर्ज कैंपबेल के रिपोर्ट को दबा दिया गया, उत्साह दिखाया नहीं गया, तो ये महत्वपूर्ण फिर क्यों है? क्योंकि ये आपको एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है, तो यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना पूरी है। यहाँ प्रश्न पूछा जाएगा, उड़ीसा के अकाल के पश्चात में जॉर्ज कैंपबेल के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई थी, उस समिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब वहाँ पे दे देगा कि इन्होंने बखूबी जांच करने के बाद में जो सिफारिश दिया, अंग्रेजों ने उसे लागू कर दिया। दो, अंग्रेजों ने सिफारिश को दरकिनार करते हुए उसके पहले ही व्यवस्था दे दिया था। और तीन, इसमें से कुछ और दे देगा, यानी सब के सब गलत दे देंगे और सब गलत कि तो यहाँ पे एकमात्र यही सही होगा कि सिफारिश, यानी कि जॉर्ज कैंपबेल समिति के रिपोर्ट को, रिपोर्ट पर अंग्रेजों ने उत्साह नहीं दिखाया। इसका मतलब ये हुआ कि ना तो समाप्त किया और ना ही लागू किया, ना तो समाप्त किया और ना ही लागू किया, कुछ भी नहीं किया। मतलब ना हाँ कहे ना ना कहे। तो यहाँ पे आप दोनों में गलत हो जाओगे। अगर लागू करना बोलोगे तो गलत, नहीं बोलोगे तो गलत। तो यहाँ पे बोलना है कि सरकार ने उत्साह नहीं दिखाया। अगर जॉर्ज कैंपबेल की समिति की रिपोर्ट को उत्साह दिखाते तो जनता के हित में कुछ काम करते। उसके बाद में अनेक अकाल आयोग बनाए गए और पहला आयोग बना स्ट्रैची आयोग। एक लिटन थे गवर्नर जनरल, इन्हीं के समय में 1870 में एक अकाल आयोग बनाया गया। कहा जाता है कि यह प्रथम, सही मायने में प्रथम अकाल अकाल आयोग था, प्रथम अकाल आयोग था। यह आयोग लॉर्ड लिटन के काल में बना, जिसके अध्यक्ष सर जॉन स्ट्रैची थे। अध्यक्ष कौन था? सर जॉन स्ट्रैची थे। और इन्होंने सिफारिश किया कि पहले चीज तो सरकार को एक अकाल संहिता बनानी चाहिए और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अकाल कोष बनाना चाहिए, जिससे जनता का कुछ कल्याण किया जा सके। कोई भी इंसान होगा अगर उस निर्मम हत्या को जाकर देखेगा तो हृदय तो द्रवित होगा ही। अंग्रेज जाते ही नहीं थे, भारतीय जमींदारों को भेजते थे, और जब कोई देखेगा ही नहीं तो बंद कमरे में पॉलिसी बनाना ये ऐसे ही डॉक्टर की दवा देने के बराबर है जिन्होंने मरीज तो देखा ही नहीं और दवा दे दिया। जमींदार के माध्यम से देखते थे, जमींदार को धन चाहिए था, इनकी मानवता मर चुकी थी, मानवता अंग्रेजों ने मार दिया था, बचा कुछ अंग्रेजों ने कर दिया। लेकिन जब सर जॉन स्ट्रैची ने अपने सिफारिश में कहा और यहाँ तक कि गवर्नर जनरल पे साफ साफ दबाव डाला कि अकाल संहिता बने और अकाल कोष बनाया जाए, तब भारत में पहली बार पहली अकाल संहिता बनाया गया और अकाल कोष तैयार किया गया। अब ये लागू कितना किया गया, मदद कितना किया गया, ये तो आने वाले आगे के अकाल में साफ साफ जाहिर हो रहा है कि अगर मदद की गई होती तो फिर इसका इतना भयंकर अकाल इसके बाद नहीं पड़ना चाहिए था, लेकिन पड़ा। अगला आयोग अकाल का बना, लॉर्ड एल्गिन गवर्नर जनरल थे। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय गवर्नर जनरल थे और इनके समय में ही अठारह सौ छियानवे में अकाल पड़ा था और इस अकाल में काफ़ी लोग हताहत हुए थे, काफ़ी लोग मौत के घाट उतर गए थे। और बाद में सर जेम्स लायल के अध्यक्षता में, सर जेम्स लायल के अध्यक्षता में द्वितीय अकाल आयोग बनाया गया था, दूसरा अकाल आयोग बनाया गया था। और उसके बाद में लॉर्ड कर्जन के समय में 1900 में 1901 के बीच में एंथोनी मैकडोनल, एंथोनी मैकडोनल के नेतृत्व में एक अकाल, अकाल आयोग बनाया गया था, जिसे मैकडोनल अकाल आयोग के नाम से जानते हैं। 1900 में 1901 के बीच में बनाया गया था। इन्होंने जो सिफारिश दिया था उस सिफारिश पर कर्जन ने कुछ काम जरूर किया था, जबकि कर्जन कतई देश का हितैषी नहीं था। और ब्रिटिश शासन का अंतिम आयोग जॉन वुडहेड, जॉन वुडहेड के नेतृत्व में जॉन वुडहेड आयोग बनाया गया था और ये ब्रिटिश भारत का अंतिम आयोग था, ब्रिटिश भारत का अंतिम आयोग था। दोस्तों, मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।